तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आज जो आपका आईपीएल का मैच होने वाला है चेन्नई और गुजरात के बीच में, ठीक है। तो क्या रहेगा आपका स्मॉल लीग का टीम, क्या रहने वाला है ग्रैंड लीग का जो आपका टीम होगा उसके लिए कौन कौन से रहेंगे इंपॉर्टेंट की प्लेयर ऑप्शन, या फिर कौन से रहेंगे इस मैच के अंदर इंपॉर्टेंट सीबीसी ऑप्शन, इन सब के बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। अगर हम कल के मैच के देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हो वन साइडेड क्लीन स्वीप रही थी कल की मैच, जहाँ पर best CBC selection, best key player option अपने सारे टीम में थे वो सारे प्लेयर, जिसकी वजह से आप लोगों ने वन साइडेड विनिंग की होगी। और आईपीएल के अब तक जितने भी मैचेज मैंने कवर किए हैं मोस्टली आपने अल्ट्रा क्लीन स्वीप किया होगा। तो सबसे पहले तो फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम को ज्वाइन करके रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको देखो T ten, T twenty, ODI हर मैच की फाइनल टीम प्रीव्यू दी जाती है, ठीक है। तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको नीचे वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा टेलीग्राम का। बात करते हैं इस मैच के बारे में। देखो इस मैच में, इस मैच की अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हो तो ये वीडियो देखने के बाद आप आसानी से परफेक्ट 10, 20 या फिर उससे भी ज़्यादा जीएल टीम बना सकते हो, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको कुछ इंपॉर्टेंट की प्लेयर ऑप्शन और कुछ इंपॉर्टेंट सीबीसी ऑप्शन देंगे जो कि आपके मोस्टली चांसेस होते हैं इस मैच में काफ़ी अच्छा करने के, ठीक है। तो अभी देखो बात करते हैं कि कौन-कौन से प्लेयर को पिक कर सकते हो। उससे पहले पिच के बारे में थोड़ा सा एनालिसिस कर लेते हैं। देखो पिच जो है ना बैटिंग के लिए काफ़ी अच्छा है। अगर हम लोग बात करें इस पिच पर एक एवरेज स्कोर की बात करें तो 150 160 जरूर देखने को मिलने वाला है इस पिच पे आपको। लेकिन हाईएस्ट जो भी इस पिच पर जो स्कोर बना है अभी तक वो भी देखो इस सिर्फ 180 का रहा है हाईएस्ट, ठीक है। अगर लोएस्ट की भी बात करें तो वो टोटल 80 रन बने हैं, ठीक है ना। तो हाईएस्ट एंड लोएस्ट का आपको स्कोर का यहाँ पर पता चल गया। अगर बात करें कि कौन सी अगर टीम इस पिच पर बैटिंग के लिए ज़्यादा अच्छी है या फिर बॉलिंग के लिए अच्छी है, तो देखो जिस भी टीम ने यहाँ पर बैटिंग फर्स्ट किया है ना, बैटिंग फर्स्ट टीम ने यहाँ पर विन किया है 5 बार और बॉलिंग फर्स्ट ने जो किया है सिर्फ एक ही बार विन किया। टोटल इस पिच पर जो 6 मैचेज हुए हैं उसके पे यहाँ पर ये एनालिसिस है, ठीक है। तो बैटिंग फर्स्ट को थोड़ा यहाँ पर ज़्यादा हेल्प है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब देखो बात कर लेते हैं हम लोग पास्ट जो इनका जो बैटिंग ऑर्डर रहा था वो क्या रहा था उसके बारे में बात कर लेते हैं। इसके बारे इसके आगे फिर जानेंगे हम लोग प्लेयर सिलेक्शन के बारे में। हेड टू हेड रिकॉर्ड भी अगर आप देखोगे तो टोटल 5 मैचेज खेल, खेले हैं दोनों टीमों ने, जिसमें से 3 बार गुजरात की टीम ने और 2 बार चेन्नई की टीम ने विन किया है। लास्ट के मैच की अगर बैटिंग ऑर्डर देखना चाहते हो तो आप यहाँ से क्लिक करके देख सकते हो। पास्ट लाइनअप वाले ऑप्शन में यहाँ पर आप जाओगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो चेन्नई की टीम से गायकवाड़ और रविंद्रन ने किया था ओपनिंग। इसके बाद वन डाउन आए थे आपके रहाणे, फिर डी मिचेल, ठीक है। इसके बाद जडेजा हैं और भी नीचे यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो ये रहेंगे कुछ ऑप्शन।
इसके बाद आप यहाँ पर ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर ये तो आपको ऑप्शन देखो, यहाँ पर आपको ये दो रहेंगे बैटिंग ऑर्डर के, हाँ सॉरी ओपनिंग के, इसके बाद वन डाउन सेकंड डाउन, बाकी नीचे आप देख सकते हो। तो यही था सेम देखो लास्ट मैच के बैटिंग ऑर्डर जो लास्ट मैच में रहा था। अभी इस मैच में देखेंगे जब हमारी लाइनअप आउट होगी, बट ला, लास्ट मैच का आप यहाँ से देख सकते हो। इस तरह गुजरात की टीम से शाह और गिल ने किया था ओपनिंग, सुदर्शन आए थे वन डाउन सेकंड डाउन, फिर नीचे से मिलर, ये सारे प्लेयर हैं, ठीक है। अभी बात करते हैं हम लोग प्लेयर सिलेक्शन की, बाकी कौन-कौन से प्लेयर ने भी खेला तो वो आप यहाँ से देख सकते हो। तो चलते हैं बैक करते हैं और यहाँ पर हम लोग जानते हैं अब प्लेयर सिलेक्शन कैसे कर सकते हैं। देखो प्लेयर सिलेक्शन कैसे करना है, सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन से जो हमारे लिए बेस्ट ऑप्शन होगा वो होगा डब्लू साहा, क्योंकि बैटिंग ऑर्डर भी अच्छी है, ओपनिंग करके दे रहे हैं। एम एस धोनी का बैटिंग ऑर्डर नीचे है तो फिलहाल बैटिंग ऑर्डर के की वजह से सातवें आठवें नंबर पर इनकी बैटिंग ऑर्डर, तो इनको स्किप करेंगे। नीचे और कोई प्लेयर है नहीं, ठीक है, कॉनवे अवेलेबल है नहीं, मैथ्यू वेड अवेलेबल है नहीं, ठीक है, बाकी और कोई नीचे प्लेयर है नहीं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। तो नेक्स्ट आते हैं बैटिंग सेक्शन। यहाँ पर हमने पिक किया है टोटल चार प्लेयर को। पहला हमने पिक किया है गायकवाड़ को, शुभमन गिल, मिचेल और साई सुदर्शन, ठीक है। अब अगर हम रिस्क लेने की बात करें तो देखो रिस्क यहाँ पर आप रिस्क ट्राई कर सकते हो एक बार साई सुदर्शन पे स्किप करके, ठीक है। बाकी ये तीनों इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। केन विलियमसन अगर मैच में खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, ठीक है, अगर खेलते हैं तो के लिए मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। बाकी मिलर, रहाणे, हाँ विजय शंकर को आप ट्राई कर सकते हो एक बार, थोड़ा रिस्की पिक होगा, बैटिंग ऑर्डर भी काफ़ी नीचे है, पाँचवें छठे नंबर पे है, बट बहुत ज़्यादा मैं थोड़ा सा देख सकते हो की प्लेयर ऑप्शन में इनको भी ट्राई कर सकते हो, ठीक है। बाकी अगर बात करें और कोई यहाँ पर बैटिंग सेक्शन से की प्लेयर ऑप्शन जिनको कि आप इस मैच में ट्राई कर सकते हो, तो मेरे लिए यहाँ पर अजिंक्य रहाणे काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे चेन्नई की टीम से, इनको भी आप की प्लेयर ऑप्शन में देख सकते हो रहाणे को, ठीक है। तो की प्लेयर ऑप्शन हो जाते हैं आपकी जब आप एक्स्ट्रा जीएल टीम बनाते हो, जब आप एक से ज़्यादा जीएल टीम पाँच दस पंद्रह बीस बनाते हो तब के लिए, ठीक है। तो ये हो गया आपका बैटिंग सेक्शन से। नेक्स्ट आएगा हमारा ऑलराउंडर सेक्शन, जडेजा, रविंद्रन और यहाँ पर उमर जाई, ये जो तीन प्लेयर है ना ये सेफ ऑप्शन पिक रहेंगे आपके ऑलराउंडर सेक्शन से। नीचे और कोई जो लास्ट मैच में खेले थे टेवटिया, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिख नहीं रहे हैं, और कोई यहाँ पर प्लेयर है नहीं जिन्होंने लास्ट मैच में प्ले किया था। बाकी तीन प्लेयर को हम लोगों ने अपनी टीम में पिक करके रखा है, ठीक है। तो ये हो गया ऑलराउंडर से। तो ये तो कोई स्मॉल लीग के लिए आपका फाइनल टीम प्लेयर मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, ठीक है। और बाकी grandleague टीम के लिए साथ ही साथ इंपॉर्टेंट की प्लेयर भी आपको यहाँ पर बताई जा रही है। नेक्स्ट आता है हमारा बॉलिंग सेक्शन, जहाँ पर हम पिक करके चलेंगे राशिद खान को, रहमान को और डी चहर को।
ठीक है, ये तीनों प्लेयर लास्ट मैच में हालांकि राशिद ने कोई बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं किया, बट रहमान ने काफ़ी अच्छा किया, तीन से चार विकेट इन्होंने लिए। ठीक है, डी चहर ने भी बहुत अच्छा परफॉर्म किया नहीं, शार्दुल ठाकुर जो कि लास्ट मैच में खेले थे नहीं, पथरीना भी नहीं खेले थे, तीक्षणा इन्होंने लास्ट मैच में प्ले किया था बट कोई खास विकेट इनको भी नहीं मिला, या फिर वो आपके टी देशपांडे या फिर उमेश यादव। ठीक है, तो अगर बात करते हैं यहाँ पर हम लोग इंपॉर्टेंट की प्लेयर ऑप्शन की, तो किनको आप ट्राई कर सकते हो। तो मेरे लिए इस मैच में इंपॉर्टेंट की प्लेयर रहेंगे बॉलिंग सेक्शन से, एक तो रहेंगे तीक्षणा जिनको कि आप ट्राई कर सकते हो, और दूसरा रहेंगे टी देशपांडे। ये दो बेहद इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे इस मैच में की प्लेयर ऑप्शन के लिए, जिनको आप जरूर देखिएगा ग्रैंड लीग के अंदर। तो ये तो देखो हो गई बात आपकी स्मॉल लीग के फाइनल टीम, जो कि आपको मिल गया है स्मॉल लीग का फाइनल टीम, और मिल गया आपको ग्रैंड लीग टीम के लिए कुछ इंपॉर्टेंट की प्लेयर ऑप्शन चार से पाँच। ठीक है, अब हम यहाँ पर कुछ चार से पाँच इंपॉर्टेंट सीबीसी ऑप्शन के भी बारे में जानेंगे कि जिनको कि आप इस मैच में बेस्ट कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए ट्राई कर सकते हो। तो पहला जो बेस्ट कैप्टन ऑप्शन रहेगा, देखो आर गायकवाड़ को आप ट्राई कर सकते हो बेस्ट कैप्टनसी ऑप्शन के लिए। ठीक है, दूसरे में आप ट्राई कर सकते हो शुभमन गिल को बेस्ट कैप्टनसी ऑप्शन के लिए, ये तो बेहद इंपॉर्टेंट पिक रहेगा। हो सकता है सेफ कैप्टनसी ऑप्शन में यहाँ पर लोग अलग-अलग ऑप्शन में जा सकते हैं, क्योंकि देखो यहाँ पे भी अगर सेफ कैप्टनसी ऑप्शन के लिए भी बात करें तो उसमें भी आपका शुभमन गिल आते हैं। ठीक है, तो सेफ कैप्टनसी ऑप्शन में ऑलरेडी शुभमन गिल है, तो आप गायकवाड़ को एक कैप्टन ऑप्शन में पिक करो रिस्की में, बाकी तो ये तो हैं ही सेफ कैप्टन ऑप्शन में। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करें तो देखो ऑलराउंडर सेक्शन से आर रविंद्रन, अब इनको भी अगर मैं रिस्की में बात करूँ तो यहाँ पर रिस्की के लिए अवेलेबल नहीं हो, क्योंकि ये ऑलरेडी सेफ कैप्टन ऑप्शन है, मोस्टली लोग इनको पिक करके चलेंगे, तो ये भी आपके लिए एक बेस्ट कैप्टन ऑप्शन हो जाते हैं। ठीक है, लेकिन अगर इसके अलावा सेफ कैप्टन ऑप्शन जैसे कि रविंद्रन, शुभमन गिल, बहुत सारे लोग उमर जाई के साथ भी जाएंगे, लास्ट मैच में इन्होंने अस्सी से पचासी रन पॉइंट्स दिए थे आपको, तो इनको तो आप देख ही सकते हो सेफ कैप्टनसी ऑप्शन के लिए। बाकी रिस्की की अगर हम लोग बात कर रहे हैं तो रिस्की कैप्टनसी ऑप्शन में गायकवाड़ को देख सकते हो, यहाँ पर आप राशिद खान को देख सकते हो बेस्ट कैप्टन ऑप्शन में। ठीक है, अब यहाँ पर देखो ये तो हो गई जीटी की टीम से राशिद खान कैप्टनसी ऑप्शन, लेकिन अगर बात करें चेन्नई की टीम से तो नो डाउट कि लास्ट मैच में एम रहमान ने काफ़ी अच्छे विकेट दिए आपको चार ओवर में। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि डेथ ओवर में इनसे बॉलिंग कराई गई थी, बट इनके अलावा भी कुछ डेथ ओवर बॉलर हैं आपके चेन्नई की टीम से, जैसे कि डी चहर, या फिर कभी-कभी टी देशपांडे से भी आपको डेथ ओवर में बॉलिंग कराई जाती है, तो ये चीज़ भी ध्यान रखिएगा। और अगर हम बहुत ज़्यादा रिस्की पिक की बात करें और, और अगर टी देशपांडे खेल रहे हैं तो मेरे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे कैप्टनसी के लिए ये भी, हालांकि सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी कम है। ठीक है, तो टी देशपांडे को देख सकते हो। दूसरे में क्या है कि डी चहर को भी आप कैप्टनसी ऑप्शन के लिए ट्राई कर सकते हो अगर टी देशपांडे नहीं खेलते हैं उस केस में, ठीक है। तो कुछ आ, मैंने आपको रीजन के साथ बताया है कि किसको बेस्ट कैप्टन या फिर वाइस कैप्टन पिक कर सकते हो, ठीक है ना। बाकी देखो मिलते हैं अभी फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम पे, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा तो जाकर आप ज्वाइन कर लीजिएगा। और जिनको भी खुद से grandleague के अंदर नंबर वन रैंक लाना है उसके लिए कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स चाहिए तो उसका भी लिंक आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, जो कि मेरा दूसरा वीडियो है। वहाँ पर आप जाके खुद से अपनी grandleague की टीम बनाने सीख सकते हो, ठीक है। लिंक आपको नीचे वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।